नमस्कार दोस्तों वेल्सकाई की न्यू इंट्रस्टिंग एक्साइक्टिम वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है मेरा नाम है सुधीर और इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा यहां पर आज निफ्टी की दो बड़ी बैंकों में आया है ब्रेकडाउन दोनों तो दोस्तों फाइनली मैं आगया हूँ अपनी स्क्रीन पर जहां पर यह अभी आप देख सकते हैं यह निफ्टी बैंक का चार्ट लगाया है और जो क्लोधिंग थी वह विल्कुल डेलो पर हुई है इसका मतलब कल भी जब मंदे को मार्केट खुलेगा तो चांसेस हैं कि एक बार बैंक निफ्टी और भी नीचे के लेविल दिखाएगा अगर मैं यहां पर आवली चार्ट की बात करूं तो आप देख सकते हैं यहां पर कंटीनियूसली बैंक निफ्टी में सेल आफ ता हो वो भी ऐसा नहीं कि कोई भी केंडल ऐसी नहीं थी जो कंसॉलेट कर रह है जो अगला लेविल होगा वो इंपॉर्टन यह रहेगा कि बैंक निफ्टी के लिए वो पहले तो आपका यही है उसके बात आप में मान के कैसे चल सकते हैं यहां पर 23,500 तक के लेविल बैंक निफ्टी दिखा सकता है अब आपको जो इंपॉर्टन चीज है कि यहां पर बैंक निफ्टी में जो इंपॉर्टन चीज है वो आपको इंपॉर्टन लेविल ध्यान रखना है 24,250 का अगर यह तूटके नीचे बैंक निफ्टी सस्टेन करता है तो आप यह मान के चलिए कि बिलकुल बैंक निफ्टी फे 23,600 तक जाने के लिए तयार है क्योंकि उससे पहले कोई सपोर्ट नहीं है बैंक निफ्टी पर जो भी 24,000 का लेविल है यह इसली तूट जाएगा और जो लोग बनेगा वो करीब करीब आप मान के चलिए 23,600 का बनेगा यानि बैंक निफ्टी न भी यही संकेत दे रही है कि यहां पर बैंक निफ्टी में भी ब्रेकड यह एक्सेस बैंक है जिसमें आज ही के दिन ब्रेकडाउन आया है ब्रेकडाउन कैसे आया है इसको मैं इंपॉर्टेंट लेवल बता देता हूं आपको कि यहां पर मैं एक होरिजॉंटल लाइन लगा लेता हूं यह आप देख सकते हैं यह जो बेसिकली ब्रेक आउट आया के कंसॉलिडेशन के बाद यह ब्रेक आउट आया था तो यहां पर काफी दिन तक एक्सेस बैंक होल्ड करने की कोशित कर रहा था आप देख सकते हैं एक ट्रेडिंग सेशन दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस क्यारा बारा तेरा तेरा ट्रेडिंग सेशन के बाद आ आपको उसमें शॉर्ट के ही ऑप्शन ढूनने चाहिए क्योंकि अब यह बैंक हो गई है यहां पर कमजोर नीचे के साइट के जो लेवल है वह आप मानके चलिए जो पहला टार्गेट बनता है दूसरा टार्गेट जो बनता है वह चार सो अस्ती का बनता है यानि अगर बै बैंक इंडेसेंट बैंक में बेसिकली बेकड़ों तीन ट्रेडिंग सेशन पहले ही आ चुका था यह आप देख रहे हैं करीब 8% की जो ग्रावट थी यही एक ब्रेकड़ाउन तर जिसमें काफी हैवी वॉल्यूम से ब्रेकड़ान आया था क्योंकि यह जो लेविल था इं इसने काफी बड़े ब्रेकड़ाउन से आप देख सकते हैं 8% के फॉल्यूम से तोड़ा था उसके बाद यह दो दिन का पुल्वेक दिखा रहा था उसके बाद यह आप देख सकते हैं दुबारा नीचे आने लगया यानि जो इंडेसेंट बैंक है इसमें भी काफी वीकने हैं और आप देख सकते हैं काफी अच्छे वॉल्यूम से गिर रहा है तो आप नीचे के जो टार्गट पहले जो टार्गट बन रहा ह estar बन रहा है अगर देपेंड करेगा निफटी बंको दो यह दोनों बैंक जो अभी चार्ट पे लग रही है सबसे ज़ाइदा कमजोर और देखते हैं अब आगे क्या होता है तो फिलाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है आई होप यह वीडियो आपको बसंद आएगा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरू करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए कि मैं सुधी लेके आता हू होगा हर दिन आपके लिए नएने वीडियो इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों जैहिन